Okay, hello everyone and welcome to the GATE Academy. दोस्तों, आज के डेट में uh, जो सबसे सेंसिटिव uh, मुद्दा पूरे देश में चल रहा है या जिस पे लोग आज के डेट में बात करना चाहते हैं वो है अनएम्प्लॉयमेंट को लेके, और कहीं ना कहीं अनएम्प्लॉयमेंट पे बात की जानी चाहिए और इस पे हर एक बंदे को अपना एक जो पॉइंट ऑफ व्यू होता है वो रखने का पूरा का पूरा अधिकार है। तो मैं इसी पे कुछ पॉइंट बोलने की कोशिश करूंगा जो मुझे लगता है, जो पर्सनली मुझे फील होता है कि ऐसा कुछ होना चाहिए। क्योंकि अब मैं गेट या इंजीनियरिंग से जुड़ा हुआ बंदा हूं, तो मैं गेट या इंजीनियरिंग की जो जॉब होती है या उसमें जो वैकेंसीज निकल रही हैं, चाहे वो पब्लिक सेक्टर में हो, चाहे वो आईएएस के रिगार्डिंग हो, चाहे वो स्टेट सर्विसेज में हो, तो उस पर मैं बात करूंगा। उसमें मैं कुछ अपने पॉइंट जो मुझे लगता है जो फिजिबल पॉइंट है वो मैं रखने की कोशिश करूंगा। देखो, जैसे मैंने भी यार बीटेक किया था, तो मैं भी किसी टाइम पे 2011-12 में एक स्टूडेंट था जो मैं सोचता था, और पिछले सात से आठ साल में जो मैंने फील किया है बच्चों के बीच में, जो मैं ऑफलाइन या अभी एक से दो साल में जो मैं ऑनलाइन में पढ़ा रहा हूँ, तो मुझे लगता है वो हर एक स्टूडेंट का एक प्रॉब्लम रहता है और कहीं ना कहीं वो हर एक स्टूडेंट के माइंड में चल रहा होता है कि ऐसा कुछ होना चाहिए और इन पॉइंट पे उन बच्चों के बारे में कोई बात करे, उनकी केयर करे, क्लियर, उनके जो डाउट है या उनके जो प्रॉब्लम है उनको रिजॉल्व करने के लिए गवर्नमेंट को कुछ इनिशिएटिव लेना चाहिए। आ, देखो, हम भी एक मीडियम फैमिली से बिलोंग करते थे, आ, जैसे कैसे करके हमने भी यार अब बीटेक किया, तो हमारे मन में भी ये चलता था यार अगर बीटेक के बाद हमारा जॉब नहीं लगता है तो हम पेरेंट्स को क्या बोलेंगे या आ, हम अपनी लाइफ में आगे कैसे सरवाइव कैसे करेंगे। अगर हम प्रिपरेशन मोड के लिए जाते हैं तो उसके लिए फिर से एक एक्स्ट्रा फाइनेंशियल बर्डन हमने हमें बियर करना पड़ेगा और कहीं ना कहीं ये बर्डन जो है वो हम फैमिली पे अप्लाई करेंगे, क्लियर, और हमारी फैमिली उसको बियर कर पाएगी या नहीं कर पाएगी। तो ये एक थर्ड ईयर या फाइनल ईयर में हमारे माइंड में टेंशन होता था, ठीक है। एंड बीटेक करने के बाद देखो, मैं ये नहीं कहता हूं कि गवर्नमेंट सभी को एम्प्लॉयमेंट दे सकती है या इतने आ, उसके पास वैकेंसी है कि एकदम सभी को रोजगार दे दे, बट मैं ये आ, सोचता हूं कि जो डिजर्व करते हैं, जो मेहनत करते हैं, उनको उनकी मेहनत के अकॉर्डिंग आप जो है वो वैकेंसी क्रिएट करके आप उनको आ, रोजगार दे सकते हो या उनको जो है वो नौकरियां आप दे सकते हो। देखो, आ, आज की डेट में बहुत सारा बच्चा मैं देखता हूँ गेट में दिन रात मेहनत करता है और फ्रैक्शन ऑफ मार्क्स की वजह से, क्लियर, या आपका जो एग्जाम को जज करने, बच्चों को जज करने का जो पैटर्न है वो सही नहीं है। कहीं ना कहीं आप नॉर्मलाइजिंग करते हो और नॉर्मलाइजिंग में यार कितना भी आप बढ़िया कर लो ना, ह्यूमन एरर तो होती ही होती है। तो आपके पास इतना सारा इंफ्रास्ट्रक्चर है, आप टॉप मतलब इंस्टीट्यूट कंडक्ट कर रहे हैं, I I Ts, I S C Bangalore, और आप इतना नहीं कर पा रहे हो कि एक शिफ्ट में सारे बच्चों का एग्जाम करा लो। क्लियर? आप हमसे बच्चों से 1600 1700 के आसपास आप फॉर्म के चार्जेस ले रहे हो और इतने कैपेबल हो, इतने कैपेबल इंस्टीट्यूशन हो कि आप एक शिफ्ट में पेपर कराइए, हर एक बच्चे को एक जैसा पेपर दीजिए। आ, किसी पेपर में कुछ और होता है, किसी, मैं कहता हूँ यार एक दो मार्क्स का भी अगर डिफरेंस होता है ना नॉर्मलाइजिंग में या उस लेवल की अगर क्वालिटी आप नहीं दे पा रहे हो तो कहीं ना कहीं मेरा मानना यह है कि आ, बच्चों के साथ में आ, वो जस्टिफिकेशन नहीं कर पा रहे हो जो करना चाहिए आपको। तो मेरा मानना यह है कि सभी को एक जैसा आप पेपर दीजिए और किसी के साथ आप बायस सिस्टम मत रखिए। एंड uh, दूसरा ये है कि अगर उस लेवल पे आप वैकेंसी क्रिएट नहीं कर पाते, जैसे कई बार मैं पढ़ाता हूँ तो बच्चे पूछते हैं सर uh, ये public sector X Y Z जो है अभी प्राइवेट होने जा रहा है, तो क्या इसमें वैकेंसियां निकलेंगी, या इसमें वैकेंसियां निकलेंगी तो किस वे में निकलेंगे, कि अब पहले जैसी होंगी, जैसे जब ये पब्लिक सेक्टर था यानी गवर्नमेंट अंडरटेकिंग था तो उतनी वैकेंसियां क्या इसमें आएंगी। देखो इस चीज़ का आंसर कर पाना यार हम तो बहुत छोटे लोग हैं तो हम तो नहीं कर सकते, हम तो नहीं बता सकते हैं कि क्या होगा। क्लियर? बहुत छोटी छोटी चीज़ें हमें पता नहीं होती हैं तो हम तो नहीं बोल सकते, बट हम बच्चे को यही बोल सकते हैं कि आप पॉजिटिव माइंड सेटअप के साथ जो है आप प्रिपरेशन करिए। एंड ऑफ the day क्या होगा ये आपके कंट्रोल में नहीं है, बट कहीं ना कहीं एक यार प्रिपरेशन में ना एक मोटिवेटिंग फैक्टर होना चाहिए। अगर सपोज that आपसे बोला जाए कि आपका कोई एग्जाम नहीं है, आप पढ़ाई करिए, यार कोई पढ़ाई नहीं कर पाएगा, कोई पढ़ाई नहीं कर पाएगा। आ, जब आपका सेमेस्टर होता है या जब आपके फाइनल एग्जाम आते हैं तभी हम डेडिकेटेड हो के क्या करते हैं, स्टडी करते हैं। तो अगर जॉब ही नहीं होगा, वैकेंसी नहीं होगा, कोई मोटिवेटिंग फैक्टर, कोई ड्राइविंग पोटेंशियल ही नहीं होगा, तो बच्चा कैसे मेहनत करेगा। अभी आप एक बार देखिए ना कि अगर दस हजार पंद्रह हजार वैकेंसी आपने निकाल दी तो बच्चा दिन रात मेहनत करके आ, कोशिश करेगा कि यार इस बार अगर हम नहीं कर पाए ना तो हम पेरेंट्स को क्या बोलेंगे। और कहीं ना कहीं मेरा मानना ये है ना कि पेरेंट्स को या गार्जियन को बच्चों को सपोर्ट करना चाहिए, क्योंकि अभी जो ये टाइम चल रहा है, ये फेज जो चल रहा है, देखो एसएससी और उधर तो मैं नहीं बोलूंगा क्या है, क्योंकि मैं उतना आइडिया मुझे नहीं है कि एसएससी में कितनी वैकेंसीज आ रही हैं और कैसे रिजल्ट डिले हो रहे हैं या पेपर कैसे कंडक्ट नहीं हो पा रहा है, गलत आ रहा है या लीक हो जा रहा है, जो भी एक्स वाई जेड इशूज है वो मुझे उतना नॉलेज नहीं, तो मैं कमेंट नहीं करूंगा। बट गेट एंड ईएससी के बेसिस पे तो मैं बोल सकता हूँ यार, आपने बोला आईआरएमएस आएगा और पिछले एक डेढ़ साल हो गया आईआरएमएस पे आपने कोई इन्फॉर्मेशन नहीं दिया, रेलवे को आपने सेपरेट कर लिया। एज अ Mechanical Engineer अगर मैं ईएससी को देखूं तो 110 से 115 वैकेंसी हुआ करती थी ईएससी में मैकेनिकल को। अगर आप आईआरएमएस हटा दो, मतलब रेलवे हटा दोगे तो यार हमारे लिए क्या बचता है, कुछ भी तो नहीं बचता है। आ, बचा क्या, सेंट्रल वाटर कमीशन बचा हुआ है एंड then फिर आपका ऑर्डिनेंस और बाकी फिर लोअर उसमें बचे हुए हैं। इससे बेटर है बच्चा कोई top organiser top public sector ले ले, यानी ओएनजीसी को देख ले, आईओसीएल देख ले या एनटीपीसी में आ, वो जो है वो प्लेस हो जाए। तो कहीं ना कहीं ये जो है थोड़ा सा गवर्नमेंट की तरफ से भी प्रॉब्लम है, जिसकी वजह से एक बच्चा जो है वो सफर कर रहा है और आ, कहीं ना कहीं उसके बेसिस पे पेरेंट्स भी सफर कर रहे हैं। <coughs> यार पेरेंट ने सॉरी पेरेंट ने कहीं से पैसे अरेंज करके बच्चे को बी या बीटेक करवाया, इस होप के साथ, इस उम्मीद के साथ कि बच्चा जो है पास आउट होके आ, उनकी आ, जो भी रिक्वायरमेंट है वो फुलफिल करेगा। और बच्चा भी अपनी जगह सही है, जब वैकेंसी नहीं आ रही तो वो क्या करेगा यार, वो क्या कर सकता है। अब ऐसा तो है नहीं कहीं वैकेंसी क्रिएट करके वो प्लेस्ड हो जाएगा। पेरेंट्स अपनी जगह सही है, बच्चा अपनी जगह सही है, और कहीं ना कहीं अगर वैकेंसियाँ नहीं निकल रही हैं और बच्चे को दो तीन साल मेहनत करना पड़ रहा है तो बच्चा या तो कुछ गलत डिसीजन ले रहा है, स्टेप ले रहा है, और या तो फिर प्रिपरेशन के उसमें इतना ज़्यादा फ्रस्ट्रेट हो जा रहा है कि वो आगे जो है वो प्रिपरेशन करने के लिए हिम्मत ही नहीं जुटा पा रहा है। अब दो तीन चार साल वैकेंसी अगर नहीं निकली प्रॉपर वे में और बच्चे ने पूरा एफर्ट दिया, मेहनत किया, दिल्ली में रहा या एक्स वाई जेड जहाँ पर भी वो बिलोंग करता है, रहने खाने का ह्यूज फ़ी बियर कर रहा है, तो उसके बाद भी उसका अगर कहीं कुछ नहीं हो पा रहा है तो कहीं ना कहीं वो जो है टूट जाता है पूरा का पूरा। फिर उतना ज़्यादा मेंटली प्रिपेयर नहीं हो पाता है कि वो प्रिपरेशन को फिर से उसी एनर्जी लेवल के साथ कंटिन्यू कर पाए। तो मेरा मानना ये है कि यार जितनी वैकेंसी आपको देना है उतने ट्रांसपेरेंट वे में आप दीजिए, और अगर हो सके तो गेट को दो या तीन बार आप कंडक्ट कराइए। अब एक छोटा सा एग्जाम आपने गेट करवाया, मान लो थ्री आवर में बच्चे को कुछ प्रॉब्लम हो गई, सपोज that दस मिनट के लिए उसका कुछ इशू हो गया, मान लो आ, कुछ टेक्निकल इशू ही हो गया, कंप्यूटर हैंग कर गया या कैलकुलेटर हैंग कर गया और एक दो क्वेश्चन बच्चा कम कर पाया। अब बच्चा डिजर्व करता था अच्छी रैंक के लिए, अब उसके 2000 3000 रैंक आई तो उसका पूरा का पूरा आपने साल खराब कर दिया, उसका साल खराब हो गया। तो ऐसा नहीं होना चाहिए, बच्चे को दो या तीन अटेम्प्ट देनी चाहिए। जैसे बहुत सारी जगह पे होता है यार, जीआरई को देख लीजिए, टफेल को देख लीजिए, साल में पांच अटेम्प्ट आपको दिए जाते हैं, चार से पांच अटेम्प्ट आपको दिए जाते हैं, जो बेस्ट स्कोर होता है उसके बेसिस पे आप एडमिशन लीजिए या उसके बेसिस पे जो है वो आप प्लेसमेंट देखिए। तो मेरा मानना यह है कि कम से कम दो से तीन बार तो गेट आपको कंडक्ट करवाना चाहिए, और इसमें आपका भी एडवांटेज होगा यार, आपको फीस का एप्लीकेशन फॉर्म का जो पैसा मिलेगा तो उससे आप और रेवेन्यू क्रिएट कर सकते हो। और ये छोटी छोटी मेंटालिटी आपको छोड़ देना चाहिए। कोई क्वेश्चन आपने गलत बनाया उसमें आप पाँच सौ रुपये दीजिए, ये कैसे, मतलब एक तरह से आप क्या मतलब प्रूव क्या करना चाहते हो, खुद गलत बना रहे हो और खुद जो है पैसे मांग रहे हो, मतलब ये आपको अच्छा नहीं लगता। आप टॉप इंस्टीट्यूशन हो, टॉप आईआईटीज हो, टॉप प्रोफेसर हो और गलत क्वेश्चन बना के पैसे मांग रहे हो, बच्चों से पैसे मांग रहे हो, मतलब आ, मुझे नहीं लगता आपको फील करना चाहिए यार। आपको मतलब चैलेंज करवाना है क्वेश्चन को तो फ्री करवाइए ना, बच्चे को फ्री चैलेंज करने का मौका दीजिए। गलती आपसे हुई, गलती बच्चे से नहीं हुई है, और फिर गलती करने का स्कोप ही नहीं होना चाहिए। आप इंडिया के टॉप इंस्टीट्यूट में प्लेस्ड हो और आपको इतना टाइम दिया जाता है, एक साल डेढ़ साल का आपका टाइम है आपको पेपर को प्रिपेयर करने का, फिर भी आप गलत पेपर बना देते हो, फिर बाद में पैसे मांगते हो बच्चों से, तो ऐसा नहीं होना चाहिए यार। मेंटालिटी अपनी सही करिए। एंड फिर थोड़ा सा ये है कि सपोज that अगर आप वैकेंसी है उस लेवल पे नहीं क्रिएट कर पा रहे हो, तो आप रिस्ट्रिक्शन लगा दीजिए ना पूरे इंडिया में कि आप इतने इंजीनियर क्रिएट करना चाहते हो, आप इंजीनियरिंग कॉलेजेस को आप इंस्ट्रक्शन दीजिए ना कि आपकी 120 सीटें हैं, नहीं भैया आप 30 सीटें लीजिए क्योंकि आने वाले पाँच साल में जो है वैकेंसियाँ नहीं आएंगी। आप इंस्ट्रक्शन दीजिए तो कम से कम एटलीस्ट बच्चा फंसेगा तो नहीं, पेरेंट्स उसके बिहाफ पे पेरेंट्स तो सफर नहीं करेंगे ना। तो मेरा मानना है यार हर एक चीज़ पे आप जो है ट्रांसपेरेंट हो, ये गवर्नमेंट हो या इंस्टीट्यूशन हो, आपको आगे आना पड़ेगा और आपको थोड़ा सा बच्चों के करियर के बारे में सोचना पड़ेगा। चाहे पिछले आठ से सात साल पहले चाहे मैं हूँ या आज आप कोई बच्चा है या कल को आने वाला आपका कोई जो है वो लड़का या लड़की हो सकता है, तो आपको इनिशिएटिव लेना पड़ेगा देश के उसमें मतलब बोलते हैं ना विकास में, तो उसमें आपको इनिशिएटिव लेना, लेना पड़ेगा। ओके, अगर मैंने कुछ आ, मतलब आ, ऐसा बोल दिया जो आपको आ, मतलब अच्छा नहीं लगा तो उसके लिए extremely sorry. Okay, thank you.